उर्फी जावेद जैसी बहू अरे बेशर्म, कुछ तो शर्म कर ले, ये क्या पहन कर कॉलिज जा रही है? कभी सोचा भी है दुनिया क्या कहती है? मा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया क्या कहती है? मैं पता देती हूं दीदी, आपको उर्फी जावेद का डुब्लिकेट कहती है दुनिया तो क्या आपको जलन होती है? या तो आपके लिए भी कपड़े डिजाइन कर देती हूं? कॉलेज में सोनिया को देख कर सभी लड़के बात करने लगते हैं यार अजीब लड़की है, इसको जरा भी फर्क नहीं पड़ता कि लोग इसे क्या कहते हैं जो भी हो, मुझे तो ये बिल्कुल उर्फी जावेद की तरह लगती है, डुब्लिकेट एक दम, अपन तो बस मजे लेते हैं कुछ दिनों बाद सोनिया की शादी सोफ्वियर इंजीनियर अनुराख से हो जाती है शादी की पहली रात सोनिया अपने पती से पूछती है सुनिये, आपको मेरे मौडरन कपड़े पहनने से कोई प्राबलम तो नहीं है बिल्कुल नहीं, मुझे नहीं लगता कि छोटे कपड़े पहनने से किसी का चरित्र खराब हो जाता है अप कितने अच्छी हैं, मैं कितनी लखी हूँ कि मेरी शादी आप से हुई अच्छा बबब जल्दी सोचाओ, कल रिसेप्शन है मैंने मा से इतना कहा था, मुझे कोई अलग सी ड्रेस चाहिए मेरी शादी पढ़े लिखे परिवार में हुई है फिर भी केवल साडियां ही साडियां दी है मुझे अपने लिए कोई नई ड्रेस बनानी होगी तभी तो मैं सबको इंप्रेस कर पाऊंगी तेंशन में वो टीवी ओपन कर देती है जिसमें उर्फी जावित का इंटर्व्यू आ रहा होता है और वो अलग-अलग कपडों में दिखाई दे रही होती है ये हुई ना बात, मैं तो भूली गई थी मैं तो हमेशा इसी का स्टाइल फॉलो करती हूँ तो देर किस बात की? बनाती हूँ कोई जखास डिजाइनर ड्रेस अपने लिए सोनिया की नजर बोरे पर पड़ती है सोनिया उसे काट कर अपने लिए ड्रेस बनाती है और उपर से दुलहन की चुनरी ओड़ कर पार्टी में पहुँच जाती है सभी लोग उसे देख कर हैरान हो जाते है अरे मेर साब आपकी बहुतो कमाल की है हम तो सोचते थे बोरे में सिर्फ अनाज ही रखा जा सकता है अरे मेर साब हमें तो अपने घर के बोरों को भी चुपा कर रखना पड़ेगा कहीं हमारी बेटियों ने भी इसे फालो करना शुरू कर दिया तो बोरे कमपड जाएंगे तुम यहां खड़ी-खड़ी क्या कर रही हो इसी समय इस लड़की को घर के अंदर लेकर जाओ सब के सामने मेरी नाक कटवा दिया इसने नई नई आई है इसलिए चुपो इससे पहले मैं अपना आपा खो बैठूँ ले जो उसे यहां से दो दिन के बाद सोनिया पक फेरे के लिए अपने माई के चली जाती है क्यों देदी आज तो आपने साड़ी पहनी है लगता है ससुराल जाकर अकल ठिकाने आ गई है मैं कोई देहाती या गवार लड़की नहीं हूँ मैं उर्फी जाविद की तरह ही अपनी पहचान सबसे अलग बनाना चाहती हूँ देख लेना दीदी कहीं पहचान बनाते बनाते खुद ही सबसे अलग ना हो जाना सोनिया वापस अपने ससुराल आती है तो देखती है सबने पूरे कपड़े पहने हुए है अलका को बुलाती है अरे अलका तुम तो यंग हो तुम्हें स्टाइलिश कपड़े पहनने का मन नहीं होता करता तो है लेकिन मा और डैडी से डर लगता है कोई ऐसे कपड़े अलाव नहीं करेगा न तुम मेरे पास आओ मैं तुम्हारे लिए ड्रस डिजाइन करती हूँ तुम्हें कोई नहीं रुकेगा सोनिया की बास सुनकर अलका बहुत खुश हो गई क्योंकि घर में सक्ती के कारण वो ऐसे कपड़े नहीं पहन सकती थी लेकिन उसका मन अतरंगी कपड़े पहनने का तो करता ही था सोनिया देख बेटी मैं तुझे समझाना चाहती हूँ तुघर की बहु है इस तरह शरीर दिखाने वाले कपड़े पहनना अच्छी बात नहीं होती मा जी आप भी कितने पुराने जमाने की बाते करती हैं आपने कभी उर्फी जाविद को देखा है आईए मैं दिखाती हूँ ये देखिए ये है उर्फी जाविद आजकल सभी लड़कियों की स्टाइल आइकन है ये ए भगवान ये क्या पहना है इस लड़की ने कहीं शरीर पर घड़िया लड़काई हुई है तो कहीं पर चम्मच राम का नाम ले बहुतू ऐसे कपड़े पहनना चाहती है अरे ऐसे कपड़ों में बुराई ही क्या है कितने अच्छी लग रही है भावी मेरे लिए भी कोई अच्छी सी ड्रेस जिजाइन करो मैं भी पहनूंगी दिमाग ठीक है तेरा तेरे पिताजी को पता चल गया तो तेरी टांगे तोड़ दिंगी कुछ दिनों बाद सोनिया के साथ ससृर बदरी नाथ यातरा के लिए चले जाते हैं सोनिया अलका के लिए ड्रेस त्यार करती है और दोनों ननत भावी अपनी अतरंगी ड्रेस पहन कर बाजार चले जाते हैं सब लोग उन्हें घूरते हैं और बाजार में सोनिया का प्लासमेट अनुभव मिलता है वाओ सोनिया तुम तो शादी के बाद पहले से भी खुबसूरत लग रही हो और तुमारे साथ ये दूसरी लड़की कौन है ये मेरी नंद अलका है कॉलेज में पढ़ती है ग्रेजुएशन का लास्ट येर है वाओ अलका जी आपका फिगर भी अपनी भावी की तरह है बिल्कुल फिल्मी हिरोईन आपने कभी ट्राई किया है इंडस्ट्री में वैसे मेरी काफी जान पैचान है अगर आप दोनों चाहें तो मैं मदद कर सकता हूँ ये लिजे मेरा कार्ड एक फोन कर लिए चेगा हिरोईन का ओडिशन चल रहा है आप भी ट्राई कर सकती है अलका अनुभव का कार्ड ले लेती है अनुभव की बास सुनकर सोनिया और अलका के मन में हिरोईन बनने की इच्छा जाग जाती है दोनों एक दूसरे से बाते करती है तुझे क्या लगता है लका? क्या सच मुझ हम हिरोईन बन सकते हैं? अगर ऐसा हो गया तो तुझे पता है जिन्दगी के मसे आ जाएंगे भाबी, क्यों ना आपके दोस्से मदद ली जाए? आखिर वो तो जान पहचान वाला है उसे फोन करती है सोनिया अनुभव को फोन करती है अरे, आज कैसे सूरज पश्चिम से निकल गया? तुमने मुझे कॉल किया बताओ क्या कर सकता हूं तुम्हारे लिए? उस दिन तुम कह रहे थे कि तुम्हारे जान पहचान है इंडस्ट्री में मैं और अलका काम करने में इंट्रस्टेड है तुमने कहा था ना कि कहीं पर हिरोईन के लिए आउडिशन हो रहा है अब कहां पर हो रहा है? तुम लोग अच्छी तरह से तयार होकर मेरे फ्लैट में आ जाओ मैं एड्रस वाटसेब कर रहा हूँ मैं तुम्हें डायरेक्ट लेकर जाकर प्रोड्यूसर और डायरेक्टर से मिलवा दूँगा तुम्हें कोई आउडिशन देने की ज़रूत नहीं होगी फोन रखने के बाद को फोन करता है और कहता है कॉलिश के जमाने से हम लोग सोनिया को उसके उर्फी जावेद लुक के कारण पाना चाते थे वो मेरे जाल में भस गई है सच कहरा यार वो लड़की कपड़े कैसे भी पहनती हो पर केरेक्टर की बहुत स्ट्रॉंग थी कुछ ही देल में सोनिया और अलका छोटे छोटे अतरंगी कपड़े पहन कर अनुभव के फ्लैट पर पहुँच जाते है शशांक, मयंक, तुम सब भी यही हो कैसे हो तुम सब देखो सोनिया, देर करने से कोई फायदा नहीं ये पैक पियो, फिर हम पहलो तुमारा स्क्रीन टेस्ट ले लेते हैं तुम लोग हमें कैट वॉक करके दिखाओ चोटे-चोटे कपड़ों में दोनों कैट वॉक करने लगती है और अनुभव, मयंक और शशांक, बीयर पीने लगते है बहुत अच्चा, अब तुम लोग डांस करो ये क्या बत्तम इजी है तुम हमें गलस समझ रहे हो अनुभव, अलका के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करने लगता है भावी, बचाओ प्लीज, भावी सोनिया अनुभव को मारने लगती है और उसके सर पर फ्लार वास पेक देती है और वो बेहोश हो जाता है शशांक और मयंक सोनिया और अलका को अपनी कार में बिठा कर उनके घर छोड़ देते है घर में सोनिया के साथ, ससुर और पती उन्हें देख कर हैरान हो जाते है ये मैं क्या देख रहा हूँ तुम दोनों इतने चोटे-चोटे कपड़े पहन कर बेहोश की हालत में कहा से आ रही हो देख बेटा, तेरी बहु ने हमारी बेटी को भी अपने जैसा आवारा बना दिया है नहीं नहीं, आप गलस समझ रही है हमें बेहोशी की दवाई दी गई है, हम आउडिशन देने गए थे लेकिन हमारे इन छोटे-छोटे और अतरंगी कपड़ों को देख कर उन लोगों ने हमें गलस समझ लिया अगर भावी ने मुझे बचाया नहीं होता, तो मैं कहीं मुझे दिखाने के काबिल नहीं रहती मैं आप सबसे माफी मांगती हूँ, आज के बाद मैं वैसे कपड़े कभी नहीं पहनूँगी मैं समझती थी कि ये कपड़े पहनने से मैं मॉडल बनूँगी सोनिया घर के अंदर जाकर साड़ी पहन कर बाहर आती है और सबसे माफी मांगती है सभी लोग खुश हो जाते हैं और सास सोनिया को अपने गले लगा लेती है सोनिया के सर से उर्फी जावेद का भूत हमेशा के लिए उतर जाता है